Hello and welcome to Great Online Academy. दोस्तों मेरा नाम है रविंद्र। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा रेलवे में कुछ ऐसे प्रथम महिलाओं के बारे में जिन्होंने रेलवे में सबसे पहला अपना योगदान उस फील्ड में दिया है, जिसके बाद से ही रेलवे में वुमेन्स का जो पार्टिसिपेशन है वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। सो इन सभी वुमेन्स से रिलेटेड जो हमारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, इन सभी को हम लोग एक साथ कवर करेंगे। इसके बाद मैं आपको रेलवे के रीसेंट हिस्ट्री से रिलेटेड जो हमारे फैक्ट्स हैं, जो अभी ऐसे फैक्ट्स जो हमारे दो हज़ार पंद्रह के बाद से हो रहे हैं, सो इनको मैं एक वीडियो में एक साथ कवर करूंगा। दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार सत्रह तक की हिस्ट्री को मैं आपको बताऊंगा, आने वाले हिस्ट्री को मैं आगे वाले वीडियोस में बताऊंगा, फिर हम लोग करंट अफेयर्स भी जानेंगे। सो आज के इस वीडियो में मैं दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार सत्रह तक के सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को ले रहा हूँ। सो इन सभी पॉइंट्स को हम लोग कवर करेंगे। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग समझते हैं हमारा पहला topic, first women's important facts. चलिए बच्चों, अब हम लोग जानते हैं जो हमारी भारतीय रेलवे है, इसमें जो वुमेन्स का कंट्रीब्यूशन की जो हिस्ट्री रही है उसको हम लोग यहाँ पे एक एक करके समझेंगे। देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सुरेखा यादव जी के बारे में। सुरेखा यादव जी ने नाइनटीन एटी एट में ही इंडिया की सबसे पहली फीमेल लोकोमोटिव बनकर एक ऐसा इतिहास रचा जिस वक्त कहा जाता था कि women's don't drive rail engines. ये कहावत वुमेन्स के लिए बहुत ही ज़्यादा लोग इस्तेमाल करते थे, वुमेन्स को कमज़ोर दिखाने के लिए। सो जो सुरेखा यादव जी हैं उन्होंने इस कहावत को पूरी तरीके से तोड़ दिया और इसके बाद से ही सुरेखा यादव जी एक बहुत ही फेमस पर्सनालिटी बन गई। अलग अलग रेलवे डिपार्टमेंट में इनको बुलाया जाने लगा और आज भी इनको बुलाया जाता है जब भी वुमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड कोई स्पीच होती है। सो सुरेखा यादव जी को सबसे पहले प्रिफर किया जाता है। इससे रिलेटेड जो हमारे रीसेंट फैक्ट है वो भी हम लोग को ध्यान रखना है। देखिए, सुरेखा यादव जी शॉर्ट डिस्टेंस की ट्रेन्स को चलाती थी। मुंबई लोकल में जो हमारी लेडीज़ स्पेशल ट्रेन्स थी उनको सुरेखा यादव जी नाइनटीन एटी एट से चलाती थी। लगातार बाईस सालों तक ट्रेन चलाने के बाद इनको दो हज़ार ग्यारह में एक लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन चलाने का मौका मिला और ये लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन कोई नॉर्मल ट्रेन नहीं थी। जो हमारी डेक्कन क्वीन ट्रेन है जो हमारी सी एस एम टी से पुणे तक जाती है और इंडिया की सबसे पहली डीलक्स ट्रेन, इसके बारे में मैंने आपको पहले भी फर्स्ट वीडियो में बताया है। सो सुरेखा यादव जी दो हज़ार ग्यारह में डेक्कन क्वीन ट्रेन को ड्राइव करके सी एस एम टी से पुणे तक लेके गई थी।
इसी तरह जो इनका नेक्स्ट ऐसा अचीवमेंट है वो इंटरनेशनल वुमेंस डे दो हज़ार इक्कीस को हुआ है। इंटरनेशनल वुमेंस डे दो हज़ार इक्कीस को सेलिब्रेट करने के लिए रेलवे की तरफ से सुरेखा यादव जी को दोबारा मौका मिला एक लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन चलाने का। सो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन चलाने का जो मौका है इक्कीस में इनको मिला मुंबई से लखनऊ तक की सुपर स्पेशल ट्रेन चलाने का। ये स्पेशल ट्रेन सिर्फ वुमेंस के लिए थी और इसमें सभी फीमेल स्टाफ थे, कोई भी उसमें मेल स्टाफ नहीं था। और इंटरनेशनल वुमेंस डे दो हज़ार इक्कीस को मुंबई से लखनऊ तक ये ट्रेन चलाई गई थी। ये दोनों फैक्ट भी आप लोग बिल्कुल ध्यान रखिए सुरेखा यादव से रिलेटेड, ये सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं। चलिए सेकेंड पॉइंट हमारी, इंडिया में कुछ ऐसे स्टेशंस बनाए गए हैं जहां पे टोटली फीमेल स्टाफ्स को रखा जाता है। ये स्टेशंस क्यों बनाए जाते हैं? ताकि कोई भी पैसेंजर या कोई भी फीमेल जब उन स्टेशन से गुजरेगी सो वो भी रेलवे में आने का सपना देख सके, जिससे हमारा जो वुमेंस का कंट्रीब्यूशन है रेलवे में वो बढ़ेगा। सो इसीलिए अलग अलग रेलवे जोन्स इस तरह के स्टेशंस को बनाती हैं। ये सभी रेलवे स्टेशंस हम लोग को याद रखना है। सबसे पहला हमारा रेलवे स्टेशन मुंबई में माटुंगा रोड रेलवे स्टेशन है। सेकंड रेलवे स्टेशन है राजस्थान जयपुर का गांधीनगर। सो ये गांधीनगर गुजरात का नहीं है, ये राजस्थान का है, इसको ध्यान रखिएगा। थर्ड हमारा ऐसा स्टेशन है आंध्र प्रदेश के चित्तूर डिस्ट्रिक्ट का Chandragiri railway station. And fourth railway station है महाराष्ट्र के नागपुर में Ajni railway station. Ajni railway station में जो गैंग मैन है, सो गैंग मैन में मैन वर्ड इस्तेमाल होता है, बट जो गैंग मैन है अजनी रेलवे स्टेशन में वो फीमेल्स हैं। सो अब इस तरीके से समझिए, जो नागपुर में अगर मेंटेनेंस के काम के लिए ट्रैक्स के अगर गैंग मैन को फीमेल्स को रखा गया है, सो ये सभी चीज़ें सिर्फ और सिर्फ रेलवे में जो हमारी वुमेन्स है उनके कंट्रीब्यूशन को बढ़ाने के लिए किया जाता है। फिफ्थ जो हमारा रेलवे स्टेशन है वो गुजरात का मणिनगर रेलवे स्टेशन है। सो ये सभी रेलवे स्टेशन आपको याद रखने हैं। इन सभी जगहों पे फीमेल स्टाफ्स की संख्या बहुत अधिक है और ये सभी जो स्टेशन है एग्जाम में इसी तरह पूछे जा सकते हैं। चलिए थर्ड जो हमारी पॉइंट है वो मुमताज़ एम काजी जी के बारे में है। मुमताज़ एम काजी जी क्यों फेमस हैं? देखिए, सुरेखा यादव जी इंडिया की पहली लोकोमोटिव फीमेल ड्राइवर हैं, बट वो जो लोकोमोटिव को चलाती थी वो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स थे। देखिए रिलेटिवली अगर बात करें तो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव एक डीजल लोकोमोटिव से चलाना ज़्यादा आसान होता है। मैं ये नहीं कह रहा कि कोई भी किसी से कम है, बट जो हमारी मुमताज़ एम काजी जी हैं, इन्होंने सबसे पहले इंडिया में किसी डीजल लोकोमोटिव को चलाया है। सो डीजल लोकोमोटिव को चलाने के बाद मुमताज़ एम काजी जी बहुत ही ज़्यादा फेमस हुई और इनको बहुत सारे अलग अलग अवार्ड्स मिले हैं। सबसे पहला अगर हम इनका अवार्ड की बात करें तो अभी रिसेंटली दो हज़ार सत्रह में ही इनको नारी शक्ति पुरस्कार दिया गया है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो हमारे प्रणब मुखर्जी जी थे उनके द्वारा। और अगर हम इनके रिकॉर्ड्स की बात करें तो Limca book of records nineteen ninety five में भी इनका नाम शामिल है as a first Asian to drive locomotive. देखिए, first Asian women to drive locomotive का नाम है, लेकिन सुरेखा यादव जी को हमने पढ़ा कि इंडिया की सबसे पहली वुमेन थी, सो इनको क्यों ऐसा दिया गया है अवार्ड? सो सुरेखा यादव जी किसी लॉन्ग डिस्टेंस की ट्रेन को उस वक्त नहीं चलाती थी, लॉन्ग डिस्टेंस की ट्रेन को हमारी मुमताज़ एम काजी जी चलाती थी, इसीलिए इनको फर्स्ट फीमेल या first women in Asia to drive locomotive का जो रिकॉर्ड है वो लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स की तरफ से मिला है। इस बात को आप लोग बिल्कुल ध्यान रखिएगा। चलिए देखिए, फोर्थ पॉइंट हमारी जो हमारी ममता बनर्जी इंडिया में सबसे पहली रेलवे मिनिस्टर बनी। देखिए, जो हमारी एन डी ए की गवर्नमेंट बनी थी दो हज़ार में, वो उसके पहले तेरह दिन की गवर्नमेंट, फिर तेरह महीने की गवर्नमेंट, उसके बाद पाँच साल की गवर्नमेंट आई। सो जो हमारी नाइनटीन नाइन्टी नाइन में गवर्नमेंट बनी थी एन डी ए की, उसमें ममता बनर्जी जी को सबसे पहले रेलवे मिनिस्टर बनाया गया था। कई जगह पे आपको परमानेंट गवर्नमेंट का भी आ सकता है, टू थाउजेंड लिखा रहता है। सो दोनों फैक्ट आप लोग याद रखिए। और अगर आपसे पूछे कि ममता बनर्जी जी ने सबसे पहले रेलवे बजट कब पेश किया है, सो वो टू थाउजेंड वन में पेश किया है। सो ये दोनों फैक्ट आप लोग याद रखिए। Mamata Banerjee ji as a railway minister बहुत सारे काम की थी, जैसे उन्होंने लेडीज़ कोटा ये सारी चीज़ें इंट्रोड्यूस की थी। इन सभी के बारे में हमने अपने प्रीवियस वीडियोस में बात की है। अभी बस आपको इतना मैं बता दे रहा, फर्स्ट रेलवे मिनिस्टर जो हमारी वुमेन थी वो ममता बनर्जी जी थी। फिफ्थ जो हमारी पॉइंट है वो हमारे रेलवे बोर्ड में सबसे पहले कोई फीमेल कब मेंबर बनी है उसके बारे में है। तो जो हमारी विजया लक्ष्मी विश्वनाथन जी हैं, ये दो हज़ार दो में एज अ फाइनेंस कमिश्नर, हमारे रेलवे बोर्ड में कई पोस्ट होती है, जितने भी मेंबर्स होते हैं अलग अलग पोस्ट होती है। सो हमारी विजया लक्ष्मी विश्वनाथन जी एक आई ए एस हैं और इनको इंडियन जो हमारी फाइनेंस कमिश्नर की पोस्ट है इंडियन रेलवे बोर्ड की, उसको दो हज़ार दो में सौंपा गया था। सो दो हज़ार दो में सबसे पहली ऐसी फीमेल थी जो इंडियन रेलवे बोर्ड की मेंबर बनी थी।
चलिए अब हम लोग बात करते हैं इंडियन रेलवे की हिस्ट्री में जो दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार सत्रह का समय था उसमें ऐसे कौन-कौन से डेवलपमेंट हुए हैं जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अभी भी इम्पोर्टेंट हैं, क्योंकि ये ऐसे डेवलपमेंट हैं जो कई बार एग्जाम से पूछे जा सकते हैं। ये बहुत ही मेजर डेवलपमेंट्स हैं। सो इन सभी को हम लोग एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे हमारी स्पेशल ट्रेन जो science express climate action train है। देखिए ये ट्रेन क्या करती है, इस ट्रेन का काम होता है जो इसमें टूरिस्ट ट्रैवल करते हैं उसको इंडियन का जो ट्रेडिशन है या हमारी जो भारतीय परंपरा है वो कैसे प्रकृति से रिलेटेड है, जो हमारा नेचर है, जो हमारा मदर लैंड है, हम उसको कैसे प्रिवेंट करके चलते हैं। हमारा जो भारतीय परंपरा शुरू से रही है वो हमेशा नेचर को साथ जोड़ के चलने वाली रही है। सो इंडिया के इसी अलग अलग ट्रेडिशंस को चौंसठ लोकेशंस के टूर पे लेके जाती है ये ट्रेन, और जो हमारे टूरिस्ट हैं उनको जो हमारा इसमें स्टाफ होता है वो डेमोन्स्ट्रेट करके समझाता भी है कि जो हमारे एक एक इंडियन ट्रेडिशन है वो किस तरीके से नेचर प्रिवेंशन में हेल्प करते हैं साइंटिफिक वे में। सो इस ट्रेन के बारे में आप लोग समझ गए होंगे। ये भी ध्यान रखिएगा कि ये ट्रेन सोलह कोचेस की है और इसको फरवरी दो हज़ार सत्रह में चलाया गया था। सेकेंड पॉइंट है हमारे हरियाणा में जो हमारा रिवाड़ी स्टेशन है वहाँ से रोहतक और बीकानेर स्टेशन तक दो सी एन जी ट्रेन चलाई गई हैं। ये भारत की पहली दो सी एन जी ट्रेन हैं और इनको देखिए डेट मैंने नहीं लिखा है, आप लोग नोट कर लीजिए, चौदह जनवरी दो हज़ार पंद्रह को चलाया गया था। सो चौदह जनवरी दो हज़ार पंद्रह को हमारे भारत की first two C N G train चली हैं। चलिए नेक्स्ट है हमारा I R C T C का रुपे प्रीपेड डेबिट कार्ड। ये जो कार्ड है ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ I R C T C मिल के बनाई है। ये कार्ड इसमें आप जैसे आप देखते हैं डी एम आर सी या अलग अलग मेट्रोस के कार्ड होते हैं, सो ये सेम उसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। अगर आपके कार्ड में मनी है या आपके कार्ड वॉलेट में पैसा आपने जमा कर दिया, सो आप इजीली कैशलेस तरीके से कहीं पे भी अपने टिकट को बुक कर सकते हैं। चलिए फोर्थ पॉइंट है गांधीधाम से टूना टेकरा पोर्ट जो गुजरात में है, यहाँ पे इंडिया की सबसे पहली public private partnership modern rail line बनाई गई है। अभी तक जितनी भी रेल लाइन्स इंडिया में बनती सब गवर्नमेंट ही बनाती है, बट ये भारत की पहली ऐसी रेल लाइन है जिसमें प्राइवेट प्लेयर को भी लिया गया है। देख गवर्नमेंट की policy non government railway policy दो हज़ार बारह, इसमें गवर्नमेंट चाहती है कि कुछ प्राइवेट प्लेयर्स को रेलवे के डेवलपमेंट्स में शेयर दिया जाए। इससे क्या होगा, जो गवर्नमेंट का जो शेयर है वो कम रहेगा और जो हमारा एफिशिएंसी है किसी भी प्रोजेक्ट की वो बढ़ जाएगी। किसी भी प्रोजेक्ट को अगर हम बनाएंगे गवर्नमेंट के तरीके से तो उसको टाइम लग जाता है, बट अगर वो पी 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 मॉडल पे बेस्ड होता है तो उसमें प्राइवेट प्लेयर्स के पास ये जिम्मेदारी होती है कि उस प्रोजेक्ट को जल्दी ख़त्म कर सकें। सो इसीलिए इस तरीके के प्रोजेक्ट्स को लाया जाता है। और यही सबसे पहली रेलवे लाइन है जो पी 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 मॉडल पे बेस्ड है, गांधीधाम टू टूना टेकरा पोर्ट। चलिए तो अब हम लोग देखेंगे कुछ और ऐसे पॉइंट्स को जो दो हज़ार पंद्रह और दो हज़ार सत्रह के बीच में हुए हैं और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अभी तक इम्पोर्टेंट हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डेमो इंजन की, डीजल इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट। इस तरह के इंजन्स क्या होते हैं, ये दो तरीके के मोटिव पावर का यूज़ कर सकते हैं। जब इनको कोई ऐसी रेलवे लाइन पे चलना है जहाँ पे इलेक्ट्रिकल सप्लाई ऊपर नहीं है, सो ये कम्प्लीटली डीजल इंजन्स की तरह काम करते हैं, और जब ये इलेक्ट्रिकल लाइंस पे चलते हैं तो ये कम्प्लीटली इलेक्ट्रिकल इंजन्स की तरह काम करते हैं। इस तरह की जो पहली ट्रेन सर्विस हमारे इंडिया में स्टार्ट हुई थी वो दो रूट्स पे हुई थी। ये दोनों रूट आपको याद रखना है, ट्राई पुनीथुरा पीरावोम और कोची एर्नाकुलम। चलिए सेकंड पॉइंट है बराक वैली जो हमारा असम में है, वहाँ तक जो हमारी रेलवे कनेक्टिविटी है वो पहली बार कब स्टार्ट हुई है? सत्ताईस मार्च दो हज़ार पंद्रह को। कहाँ से कहाँ तक हमारी रेलवे कनेक्टिविटी की गई है? लूमडिंग टू सिलचर। इस जो ट्रेन रूट है इस पे सबसे पहले हमारी पहली गुड्स ट्रेन चलाई गई थी सत्ताईस मार्च दो हज़ार पंद्रह को, ताकि जो हमारा बराक वैली में जो भी सामान पहुंचाना है, जो भी चीज़ें पहुंचानी है वो ईजिली अब पहुंचाई जा सके। थर्ड पॉइंट है, चौदह मार्च दो हज़ार पंद्रह को नरेंद्र मोदी जी ने श्रीलंका में जो हमारी रेलवे लाइन इरकॉन के द्वारा बनाई गई है थलाई मन्नार टू मधु रोड, इसका उद्घाटन किया है। तो ये जो दो स्टेशन है थलाई मन्नार टू मधु रोड, ये आपको ध्यान रहना चाहिए। एग्जाम में ये भी डायरेक्ट पूछ सकते हैं कि इरकॉन ने जो श्रीलंका में रेल लाइन बनाई है वो कहाँ से कहाँ तक बनाई है। चलिए देखिए लास्ट पॉइंट हमारे दिल्ली मेट्रो और लखनऊ मेट्रो के बारे में। देखिए दिल्ली मेट्रो को फर्स्ट रैंक दी गई इंफॉर्मेशन ड्यूरिंग ट्रैवल के लिए। जितने लोगों ने दिल्ली मेट्रो से ट्रैवल किया है वो लोग जानते होंगे कि जैसे ही हम लोग दिल्ली मेट्रो के स्टेशन पे पहुंचते हैं सबसे पहले हम लोग को डिजिटल बोर्ड दिखाई देने लगता है कि किस प्लेटफॉर्म पे हमको जिस साइड जाना है वो ट्रेन आने वाली है। जब हम लोग प्लेटफॉर्म पे पहुंचते हैं तो वहाँ पे भी हमको बोर्ड्स में दिखाई देता है कि जो हमारी ट्रेन है वो कितने मिनट में आने वाली है और उसकी नेक्स्ट ट्रेन जो है अगर हमसे छूट गई तो तुरंत जैसे उस ट्रेन के जाते ही हमको पता चल जाता है कि अब तुरंत नेक्स्ट ट्रेन कब आने वाली है।
तो इस तरीके की चीज़ें दिल्ली मेट्रो इंस्टेंटली प्रोवाइड करता है। और जब आप मेट्रो के अंदर भी घुसते हैं तो उस वक्त भी नेक्स्ट स्टेशन कौन सा आने वाला है, ये सारी चीज़ें लगातार उसमें अनाउंसमेंट होता रहता है। दरवाजे किस साइड खुलेंगे, ये सब चीज़ें भी उसमें बताई जाती हैं। सो इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन है वो दिल्ली मेट्रो सबसे अच्छे तरीके से प्रोवाइड करता है, इसीलिए इसको फर्स्ट रैंक मिली है दस मई दो हज़ार पंद्रह को। इसी तरह जो हमारी लखनऊ मेट्रो है वो अभी रिसेंटली जो हमारी मेट्रो सर्विसेज चालू हुई, सो जनवरी दो हज़ार इक्कीस में लखनऊ मेट्रो ने क्या किया, जो हमारे ट्रेन कोचेस थे, कोरोना ना फैले इसके प्रिवेंशन के लिए ट्रेन कोचेस को अल्ट्रावायलेट टेक्नोलॉजी से सैनिटाइज करना शुरू किया। इस तरीके से सैनिटाइजेशन में सिर्फ सात मिनट लगता है, बट लखनऊ मेट्रो इन कोचेस को पंद्रह मिनट तक सैनिटाइज करती है। सो सैनिटाइजेशन के पर्पज से लखनऊ मेट्रो या कोविड रिलेटेड फैक्ट से भी मैंने यहाँ पे दिल्ली मेट्रो के बारे में बताया, इसीलिए लखनऊ मेट्रो का भी फैक्ट मैंने कवर कर लिया, इसको आप लोग याद रखिएगा। I hope ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। चलिए तो thank you for watching my video. इस लेक्चर से रिलेटेड जो भी आपको डाउट हो आप कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।